मेरा सभी शिक्षक साथियों को नमस्कार। एक बार फिर से HRSV education and motivation YouTube channel पर आपका स्वागत है। साथियों, जैसा कि अभी 18 मॉड्यूल निष्ठा प्रशिक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत कंप्लीट करने थे, अभी कंप्लीट हुए नहीं कि अगला कार्यक्रम 31 मार्च 2021 तक के लिए 25 प्रशिक्षण और करने हैं। यह सभी अनुदेशक भाइयों, शिक्षा मित्र भाइयों एवं प्रधान अध्यापक, सहायक अध्यापक सभी के लिए अनिवार्य कोर्स हैं। कोर्स एक, बच्चों की भाषा स्कूल वर्सेस घर, भाग पाँच, अपनी समझ को परखें। साथियों, इस कोर्स की लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप सबसे पहले प्रश्नोत्तरी देख लें, समझ लें। इसके पश्चात लिंक से जा कर के आप कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। और ऐसे ही 25 कोर्स अभी आपको दीक्षा ऐप के माध्यम से करने होंगे। तो साथियों, यदि आप इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो हमारे टेलीग्राम लिंक दी हुई है, उससे आप ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आप एक ही प्लेटफार्म पर इंफॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि समय-समय से आपको इससे जुड़ी हुई अपडेट्स मिलती रहें। हाँ तो साथियों, शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, बच्चों की भाषा स्कूल वर्सेस घर आकलन कोर्स में कक्षा दो की मीनाती कक्षा में अपनी भाषा का इस्तेमाल करने में शर्मिंदगी महसूस करती है, साथ ही उसे स्कूल की भाषा में बातचीत करने में मुश्किल होती है। इस कारण से वह कक्षा में अधिकतर चुप ही रहती है और शिक्षक द्वारा पूछे गए सवालों को जवाब देना भी पसंद नहीं करती है। आपके अनुसार मीनाती के इस व्यवहार के पीछे क्या कारण हो सकता है? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। अपनी भाषा में बात करने पर उसको बार बार टोका या डांटा जाता। उसकी अपनी घर की भाषा में पकड़ कमज़ोर है। शिक्षक उसको घर की भाषा में बोलने के लिए ही प्रोत्साहित करती हैं। कक्षा में अपनी मातृभाषा इस्तेमाल करने के मौके मौजूद नहीं हैं। तो साथियों, देखते हैं कौन से जवाब। पहला और चौथा, अपनी भाषा में बात करने पर उसको बार बार टोका जाता है, कक्षा में अपनी मातृभाषा इस्तेमाल करने के मौके मौजूद नहीं। तो चलिए साथियों, पहले और चौथे पर टिक करके सबमिट करते हैं।
तो आपका विकल्प सही है। अब जारी रखें, इसको प्रेस करेंगे, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, आफ्ताब एक चार साल का बच्चा है, स्कूल में वह एक ऐसी भाषा को सुनता है जो कि उसकी अपनी बोली जाने वाली भाषा से काफ़ी अलग है। इस कारण उसे क्या कहा गया है वह समझ भी नहीं पाता है। आपको क्या लगता है कि वह दूसरी और अलग भाषा सुनने की संभावना दिए गए संदर्भों में सबसे ज़्यादा कहाँ है? सबसे सटीक उत्तर चुनिए। घर में, पड़ोस में, बाजार में, पहली बार स्कूल में। ये साथियों पहली बार स्कूल में। इसको चौथे पे टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। आपका विकल्प सही है, जारी रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, मालती जी तीसरी कक्षा में पढ़ रहे अपने बेटे के शिक्षक से मिलने आई हैं। चलिए उनके बीच की बातचीत सुने। अध्यापक, आंसू मेरी कक्षा में बहुत कमज़ोर है, न तो ये वो किसी प्रश्न का जवाब देता है, न हिंदी सही तरह से लिख पाता है। मुझे तो लगता है उसका भाषा सीखने में कोई ध्यान ही नहीं है। मालती जी, मैं सोच रही हूँ ऐसा कैसे हो सकता है, क्या वह जानते हैं आंसू घर में तीन तीन भाषाएं बोल लेता है जो उसने हमसे और अपने दादा दादी से सुनी है। वह बड़े मज़े से किस्से कहानियाँ भी सुनाता है। दीवारों और खाली कागज़ों पर कुछ कुछ अक्षर भी शौक से बनाता है। मालती जी और शिक्षक के बीच की बातचीत के आधार पर नीचे दी गई कौन-कौन सी बातें संभव हैं। कक्षा में केवल हिंदी भाषा के प्रयोग घर पर ही जोर दिया जाता है। आंसू को भाषा सीखने में कोई दिलचस्पी नहीं है। आंसू को हिंदी अभी ठीक से नहीं आती है, इसलिए वह चुप ही रहता है। वह जानवरों की सलामती के बारे में चिंतित रहता है। देखते हैं साथियों कौन सा विकल्प यहाँ पर करेक्ट, फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ है। ये तीनों पे टिक करेंगे और सबमिट बटन को प्रेस करेंगे और आगे बढ़ेंगे। तो साथियों आपका विकल्प सही है, इसको जारी रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंदन दिल्ली के एक प्राथमिक विद्यालय में पढ़ता है। उसके घर में बंगाली भाषा बोली जाती है, जबकि कक्षा में वह हिंदी भाषा सीख रहा है। उसकी अध्यापिका को लगता है कि वह लिखने में काफ़ी गलतियां करता है, जैसे मैंने कॉल घर जाते ही पहले रोटी खाया, मैंने कॉल घर जाते ही पहले रोटी खाया। आपके अनुसार चंदन ऐसी गलतियां क्यों कर रहा होगा? उपयुक्त विकल्प पर ही क्लिक करें। चंदन लिखते समय अपनी भाषा के इस्तेमाल पर बिल्कुल ध्यान नहीं देता है। वह समझ नहीं रहा है कि कक्षा में सिर्फ शुद्ध हिंदी का ही प्रयोग करना चाहिए। चंदन लिखते हुए हिंदी और बंगाली भाषा को, को मिलाकर रख रहा है, लिख रहा है, सॉरी। देखते हैं साथियों इसमें विकल्प चौथा, चंदन लिखते हुए हिंदी और बंगाली भाषा के को मिला कर लिख रहा है। यहाँ पर आता है कॉल, घौर, है ना। तो घौर गुजरात आपका बंगाली वर्ड है। तो साथियों यहाँ चौथा ऑप्शन आप चूज करेंगे और सबमिट बटन को प्रेस करते हैं। आपका विकल्प सही है, जारी रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फरीदी जी कहनी कह, कहानी है कि बच्चे की अगर कक्षा में अपनी भाषा का प्रयोग करने की आज़ादी दे दी जाए तो वह भाषा के कौशल नहीं सीख पाएंगे, जबकि मेहर जी उनकी इस बात से सहमत नहीं हैं। आपके अनुसार मेहर जी की असहमति की क्या कारण हो सकते हैं? उपयुक्त विकल्प पर क्लिक करें। बच्चों को अपनी भाषा इस्तेमाल करने की आज़ादी देने से कक्षा में बिना डर का माहौल बनेगा, जो बच्चों की सीखने में मदद करेगा। बच्चे जब अपनी भाषा में अपने विचारों को व्यक्त करते हैं तो खुलकर बोलने के कौशल को बढ़ावा मिलता है। अपनी भाषा में बात, कहानी, कविता सुनने के मौके देने से बच्चे स्कूल की भाषा के साथ बेहतर जुड़ाव बना पाएंगे। अगर बच्चे अपनी भाषा में बोलना, लिखना, पढ़ना और सुनना सीख जाएं तो उन्हें स्कूल की भाषा सीखने की ज़रूरत नहीं है। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। साथियों फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। बच्चों को अपनी भाषा इस्तेमाल करने की आज़ादी देने से कक्षा में बिना डर का माहौल बनेगा, जो बच्चों को सीखने में मदद करेगा। बच्चे जब अपनी भाषा में अपने विचारों को व्यक्त करते हैं तो खुलकर बोलने के कौशल के को बढ़ावा मिलता है। भाषा में बात, कहानी, कविता सुनने के स्कूल की भाषा के साथ बेहतर जुड़ाव बना पाएंगे। सबमिट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका विकल्प करेक्ट है, जारी रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या यह कहना सही रहेगा कि एक से ज़्यादा भाषा जानना या सीखना बच्चे के लिए बोझ हो सकता है? उपयुक्त विकल्प पर क्लिक करें। हाँ, क्योंकि सारा ध्यान भाषा सीखने पर ही लगा रहेगा और ना कि अन्य कौशल सीखने पर। नहीं, क्योंकि यह आपको अलग-अलग लोगों से बातचीत करने में मदद करेगा और अधिक लचीला बनाएगा। कभी-कभी आखिर कभी कभार हम मिश्रित भाषा का इस्तेमाल करते हैं। तो सेकंड ऑप्शन पर टिक करेंगे। तो साथियों ये विकल्प भी आपका करेक्ट है, जारी रखें प्रेस करते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। विवेक जी का बेटा कक्षा एक में पढ़ता है, पढ़ाता है। विवेक जी अपने बेटे के अध्यापक से निवेदन करते हैं कि वे कक्षा में सिर्फ मानक भाषा का ही प्रयोग करें और बच्चों को भी उसी का इस्तेमाल करना अनिवार्य करें। आपके अनुसार ऐसा करने से क्या हो सकता है? बच्चे शिक्षक की बातचीत को अच्छे से समझ पाएंगे। बच्चे कक्षा में अपनी बात करने कहने के लिए उत्साहित महसूस करेंगे। बच्चे को अध्यापक के निर्देश समझने में कठिनाई होगी। कक्षा में सीखने सिखाने का अच्छा माहौल बनेगा। तो साथियों देखते हैं इसका ऑप्शन फर्स्ट है, लेकिन यहाँ पर यह गलत शो कर रहा है।
कृपया पुनः प्रयास करें। तो यह ऑप्शन आपका देखते हैं सबमिट करते हुए, आप विकल्प, आपका विकल्प सही नहीं है, पहला विकल्प सही है। तो देखिए फर्स्ट विकल्प पे ही हमने टिक किया था और वहाँ पर दे रहा है कि गलत है और नीचे ये भी शो कर रहा है कि पहला विकल्प सही है। तो साथियों इसके टिक करेंगे फर्स्ट पर और जारी रखें नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधियां प्राथमिक कक्षाओं के बच्चों में अपनी भाषा और स्कूल की भाषा के बीच का अंतर कम करने में मदद कर सकती हैं? उपयुक्त विकल्प पर क्लिक करें। आसपास की चीज़ों को बच्चों की और स्कूल की भाषा में लेबल करना, बच्चों की भाषा में लोकगीतों को स्कूल की भाषा में लिखना, हर पाठ को बच्चे के साथ साथ दो से तीन बार पढ़ाना और दोहराना, बच्चों की और स्कूल की भाषा में एक ही कहानी की किताब बनाना, बच्चों को अपने पीछे पीछे हर लाइन दोहराने को कहना। साथियों निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधियां प्राथमिक कक्षाओं के बच्चों में अपनी भाषा और स्कूल की भाषा के बीच का अंतर कम करने में मदद कर सकती हैं? तो यहाँ पर साथियों first second third sorry first second और फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हैं। आसपास की चीज़ों को बच्चों की और स्कूल की भाषा में लेबल करना, बच्चों की भाषा में लोकगीतों को स्कूल की भाषा में लिखना, बच्चों की और स्कूल की भाषा में एक ही कहानी की किताब बनाना। तो साथियों हमने तीन पर टिक किया और सबमिट करते हुए नेक्स्ट आपका विकल्प करेक्ट है, जारी रखें। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधियों में मुख्य तौर पर तार्किक गणितीय बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल होता है? शिक्षक को सभी बच्चों के घर में प्रयोग की जाने वाली भाषाएं आती हों। शिक्षक बच्चों की अपनी भाषा को सीखने की कोशिश करें। कक्षा में बच्चों को अपनी भाषा में विचार, भावनाएं और बांटने के लिए प्रोत्साहित करना। कुछ ऐसी गतिविधियां करना जिसमें बच्चे स्कूल के साथ साथ अपनी भाषा को भी कक्षा में लाएं। बच्चों को घर की भाषा कक्षा में इस्तेमाल करने पर टोकना ताकि धीरे धीरे यह सिर्फ स्कूल की भाषा में ही बात करें। तो साथियों ये गतिविधियों में से मुख्य गतिविधियां सेकंड, थर्ड और फोर्थ हैं। शिक्षक बच्चों की अपनी भाषा के सीखने की कोशिश करें। कक्षा में बच्चों को अपनी भाषा में विचार, भावना और बांटने के लिए प्रोत्साहित करना। कुछ ऐसी गतिविधियां करना जिसमें बच्चे स्कूल के साथ साथ अपनी भाषा को भी कक्षा में लाएं। साथियों इसको सबमिट करेंगे। आपका दूसरा, तीसरा और चौथा विकल्प सही है, जारी रखना, इसको क्लिक करें। सुशीला जी, ये अंतिम क्वेश्चन है साथियों। सुशीला जी अपनी कक्षा एक में बच्चों को घर की भाषा इस्तेमाल करने के मौके देने के लिए दिखाओ और बताओ गतिविधि का प्रयोग करती हैं। बच्चे घर के आसपास आसानी से उगने या मिलने वाली कोई एक सब्जी या फल को कक्षा में लाते हैं और उसके बारे में अपनी अपनी भाषा में बताते हैं। इस दिन अक्सर बच्चे एक मेले की तरह नई सामान को टेबल पर रखकर उसका मार्गदर्शन प्रदर्शन करते हैं।
आपके अनुसार क्या इस तरह के मौके का स्कूल की भाषा सीखने में कोई लाभ है? उपयुक्त विकल्प पर ही क्लिक करें। हाँ, क्योंकि बच्चे सामान के बारे में बिना झिझक के और विश्वास के साथ अपनी भाषा में बात पा, बता पाएंगे। नहीं, बच्चे द्वारा लाई गई सब्जी या फल के बारे में बताने की ज़रूरत है, है ही नहीं, लोग खुद ही देख सकते हैं। गतिविधि तो अच्छी है, लेकिन यह स्कूल की भाषा में ही की जाए तो फ़ायदा है। गतिविधि फ़ायदेमंद तब हो जब इसमें घर की और स्कूल की भाषा दोनों को इस्तेमाल करने की गुंजाइश हो, ताकि दोनों के बीच दूरी कम हो सके। तो साथ ही यहाँ पर चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा। गतिविधि फ़ायदेमंद तब हो जब उसमें घर की और स्कूल की भाषा दोनों का इस्तेमाल करने की गुंजाइश हो, ताकि दोनों के बीच दूरी कम हो सके। तो देखते हैं साथियों, ये चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट है। इसको सबमिट करेंगे टिक करते हुए, आपका विकल्प सही है। इसको जारी रखने के लिए तो साथियों ये हमारी प्रश्नावली कंप्लीट हो गई। धन्यवाद।
दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें और इस चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि नए अपडेट्स जो भी इससे रिलेटेड वीडियोज़ आएंगे इस चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाने का पूरा प्रयास करेंगे। धन्यवाद।